नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूटूब चैनल सनोडिया91 पर मैं हूँ आपका दोस्त है बनरक्षक राजन सनोडिया देखे दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने नहीं आया हूँ आज के इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ ये सिखाने आया हूँ कि old question paper को कैसे लगाते हैं ये जो old question paper है MP फारेटगार्ड परिक्षा 2023 में जो समपन हुई थी उसका 20-2023 की सिफ्ट के GK के 20 सवाल है आपको पता है कि MP फारेटगार्ड में GK के 20 question आते हैं 20 number के तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे नहीं हम सिर्फ सीखेंगे कि old question paper को कैसे लगाते हैं ऐसा नहीं है कि question पढ़े answer देके और आगे बढ़ गए आपको best तरीका बताऊंगा old question paper लगाने का इसलिए मैं बारवार पोलता हूँ कि सबसे बैस तरीका है कि आप कोई भी exam दो तो उसके old question paper को जरूर लगाओ लेकिन उसका तरीका होता है क्या से इसके पहले मैं आपको थोड़ा सा कुछ बोलना चाहूंगा दोस्तों मैं आपसे सिर्फ यही बोलना चाहूंगा कि सफलता आपको सिर्फ आपकी मेहनत से मिलेगी इंटरनेट के जमाने में संसादनों की कमी किसी के पास नहीं है बस अपके पढ़ने का तरीका आपको selection दिलवाएगा कहने का मतलब यह है दोस्तों कि आप कोई भी course खरीद लो तीक है या आप मुझसे पढ़लो या किसी से भी पढ़लो कोई भी coaching जोईन कर लेना आपका selection तभी होगा जब आप सोयम मेहनत करेंगे क्योंकि आपको पता है course सभी खरीदते हैं coaching सभी लगाते हैं books सभी के पास होती है और internet के जवाने में कोई ये नहीं कर सकता कि मैं गरीब हूँ मेरे पास ये किताब नहीं थी मेरे पास बो किताब नहीं थी इसलिए मेरा selection नहीं हुआ टीक है internet का जवाना है सभी चीज आपके पास निसुल्क पड़ी होई है चाहे YouTube हो चाहे Google हो चाहे कोई भी चीज हो आप कोई भी चीज सर्च करके दुनिया का कोई भी चीज पढ़ सकते वाज के समय में ठीक है बस आप कितना उसको seriously पढ़ते हैं आपका तरीका क्या है आप continuity कितनी रखते हैं यही चीजें आपको डिपेंड करती है कि आपका selection होगा की नहीं होगा चाहे आप कोई भी subject पढ़ो जी के हो, maths हो, हिंदी हो, इंगलीज हो ऐसा कोई subject नहीं है जो आपका कमजोर हो और आप उस पे यहने कर सको उसको आप cover न कर सको ठीक है चलिए शुरुआत करते हैं चलिए बार बार मैं आपको ये चीज़ें नहीं बोलूँगा इसके बाद सिर्व आपकी class होंगी तो खर्दा के युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था देखो आप पुस्तक में पढ़ते हो खर्दा का युद्ध है लेकिन यहां लिखकर आया है खर्दा का युद्ध तो आपके अंदर ये common sense भी होना चाहिए कि खर्दा और खर्दा क्या होता है चलिए सबसे पहली बात देखिए दोस्तों question पूछ रहा है कि खर्दा के युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था ठीके आप अभी सवाल को मत देखो आप ये देखो कि ये कहे का सवाल है हिस्टरी का है कि जियोग्रफी का है ये है भाई साब हिस्टरी का सवाल अब हिस्टरी के सवाल में भी कौन से हिस्टरी का सवाल है अब आपको पता होना चाहिए कि करदा का युद्ध कब हुआ था 1795 में करदा का युद्ध होता है किसके किसके बीच में होता है मराठा और हैदरावाद के जो निजाम थे इनके बीच में होता है तीक है उस समय गवर्नर जनरल कौन था तो गवर्नर जनरल के नाम उसने क्यों पूछा क्योंकि वही बिसेस था इसलिए पूँछा ठीके बिसेस इसलिए था क्योंकि उस गबर्नार जनरल ने इस युद्ध में क्या किया था हस्तचेप किया था हस्तचेप की निती लागू किया था इसलिए यह point important और यह लडाई भी important हो जाती है और इसमें जीता कौन था तो मराठा जीते थे और हैदराबाद के निजाम के हो गए थे हार गए थे ठीके ये सारी चीज़ा आपको पता होना चाहिए मैंने आपको क्या के बता दिया खरदा की लडाई जो हुई है 1795 में हुई है ठीके मराठा और निजाम के बीच में हुई है ठीके इसके बाद को बता दिया कौन जीता मराठा जीते अच्छा एक चीज़ ओर अब कभी धोका से पुछ ले कि खरदा कहां पर है बरतवान में तो खरदा भाई सब महराष्ट में है ठीके आपको एक कौश्चन पढ़ने के साथ सारी सीज़ पता होना चाहिए अब देखिए कहरा कौश्चन कि खरदा के युद्ध के समय गबरनर जनरल कौन था तो गबरनर जनरल था लॉर्ड जॉन सोर ये वाला उप्सन इसका सही था आपको ये पता हो गया कि हिस्ट्री है ठीक है हिस्ट्री का ये कौश्चन आया और ये आदुनिक भारत का कौश्चन हो जाएगा ठीक है चलिए नेश्ट कौश्चन देखते हैं गुड्स एंड सर्विस टेक्स निमलिकीत में से किस संसुधा दोरा पेस किया गया था इसको आप पॉलिटी का कौश्चन कह सकते हो अप करेंट अफेर्स कर नहीं कह सकते इसको क्योंकि पाफी पुराने हो गया इसलिए ये पॉलिटी संविधान का कौश्चन हो गया तो किस संविधान संसुधा दोरा जी एस्टी को लागू किया गया था या पेस किया गया था ठीक है सबसे पहली बात तो इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ इसका अंसर है 101 वा संविधान संसोदन अधिनियम 2016 लागू कब होता है GST? 1 जुलाई 2017 को लागू होता है देखो बहुत इंपोर्टन चीज है इसमें 101 वा संविधान संसोदन अधिनियम 2016 था लागू 1 जुलाई 2017 को हुआ अगर आपसे पूछ ले कि विधेयक कौन सा था? 112 वा संसोदन विधेयक था देखिए समिधान संसोदन अधिनियम 101 है लेकिन विधेयक 112 वा लाया गया था इस चीज़ को याद रखना अच्छा ये है क्या? ये एक प्रकार का आप रत्यक्च कर है कैसा है? आप रत्यक्च कर है इस चीज़ को भी आपको क्या करना है? याद रखना है सीधा पूछता है GST किस प्रकार का कर है प्रत्यक्च है? अप रत्यक्च है और दो आपसा नौर देगा और आपसे पूछ लेगा तो ये आप रत्यक्च कर है अच्छे कितनी दर लागू होती है 5 प्रकार की दर लागू है कौन कौन सी 0% 5% 12% 18% और 28% ये बस्तू के उपर डिपेंड करता है कि कौन सी दर लगाएंगी 18% आपने ज़्यादता देखे होंगे ठीक है चलिए Next question बेकाल जील किस देश में इस्तित है बेकाल जील किस देश में इस्तित है तो बेकाल जील रूस में इस्तित है लुसेंट में आपने पढ़े होगे कि बिस्तू की सबसे गहरी जील कौन सी है बेकाल जील है विस्तु की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील कौन सी है सुपीरियर जील है तीक है आपने पढ़ा होगा कि विस्तु की सबसे बड़ी खारे पानी की जील कौन सी है केस्पियन सागर है आपको ये पता था कि वेकाल जील जो है बिस्यो की सबसे गहरी जील है लेकिन आपको ये पता नहीं था कि किस देश में इस जी थे क्योंकि लुसेंट में नहीं लिका है तो ये है रूस में तो आपको पता होना चाहिए देखो वो जमाना गया जब लुसेंट पढ़के सिर्फ आप कबर कर लेते थे लुसेंट अभी भी आपको सबसे पहले लुसेंट पढ़ना ही पढ़ेगा लुसेंट आपका वेस है तो आपको पढ़ने पढ़ेगा तो विकाल जिल कहाँ पर है बेकाल जिल भाई साब आपका रूस में है अच्छा आपको पता हो गया अब बेकाल जिल को क्या कहते है और याद रखना इसको रूस का गेला पागोस भी कहते है क्या कहते है रूस का गेला पागोस गेला पागोस भी कहा जाता है रूस का इसको ठीक है ये बात भी आपको याद रखना है इसके लावा क्या कहा जाता है इसके अलावा साइबेरिया का मूती भी इसको कहा जाता है वेकाल जील को ठीक इस परकार से आपको पढ़ना होगा ठीक है चलिए ये कहाई का question हो गया ये आपका हो गया वर्ल्ड जियोग्राफी का बिस्तु भूगूल का हो गया ठीक चली नेश्ट कोश्चन निम्ने में से किस नदी को तिबबत में सांग्पो के नाम से जाना जाता है ठीक है तो ये भी वर्ल्ड जियोग्राफी में ही आएगा या इंडियन जोगरोफी में आ जाएगा दोनों का मिक्चर कोश्चन है ये है ना तो तिबबत में सांगपो के नाम से जाना जाता है ब्रम्ह पुतर नदी को ब्रम्ह पुतर नदी जो है दोस्तों याद रखना इसको अरवड़ाचल प्रदेश में दिहांग कहते हैं कहा कहते हैं अरवड़ाचल प्रदेश में दिहांग कहते हैं बंगला देश में क्या कहते हैं ब्रम्ह पुतर नदी को बंगला देश में कहते हैं जमुना क्या कहते हैं जमुना चीन में क्या कहते हैं चीन में कहते है यारलूंग तिसांग पो तीक है तो अलग अलग नाम है ये तिबबत में क्या कहते हैं सांग पो तीक है ब्रह्म पुत्र नदी को तो सारी चीजें आपको क्या करना है जब आप एक कोस्टन को सौल कर रहे हो ओल्ड कोस्टन पेपर में त तो उसके जतने भी सम्मंदित कुश्चन है उस पाइंड से ठीक है उसको सबको पढ़ना होगा ठीक है चली नेस्ट है जमनलिकित में से कौन सा बेद प्रारंबिक बेदिक यूगी की सब्विता की बारे में जानकरी प्रतान करता है तो रिगवेद ऑप्सन नम्मर ए इसका सह उत्तर था चार वेद है रिगवेद यजुरुवेद सामवेद अथरवेद रिगवेद की रचना को पढ़ने वाले रिसी को क्या कहते है होतर कहते है इसके तीसरे मंडल में क्या है सूर देवता सावत्त्री को समर्पित प्रिसिद गायत्री मंदर है नोवे मंडल में देव पुंग चलोम नागा लेंड नागा लेंड के राज़ानी कोही मा नागा लेंड एक मात्रव भारती राज़्य है जिसकी आदिकारी वासा क्या है अंग्रेजी है सिड़ी की स्थापना किस वर्ष की गई थी सिड़ी की स्थापना होती है कब होती बताईए 1990 में टीक है सिड़ी एस आई डी वी आई कोश्चन देखिए एक जामनाना के सब पूचा है हिंदी में सिड़ी लेग दिया है टीक है तो इसका बुरा नाम क्या होता है भारतीय लग उद्योग विकास बैंक इसको कहते सिड़ी 1990 में इसकी स्थापना हुई थी एक अधिनियम के द्वारा टीक है चली नेस्ट कोश्चन विस्व जल्दीबस का मनाया जाता है वाइस मार्च को विस्व जल्दीबस मनाया जाता है नेस्ट कोश्चन एमनेस्टी इंटरनेशनल क का मुख्याला है लंदन में इस्थित है ठीक है चलिए 20 कोश्चन वाई साब वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा ना अभी 10-12 मिनट होने लगे नेस्ट है किस नदी को मद्य प्रदेश की गंगा कहते हैं तो मद्य प्रदेश की गंगा बेदवा को कहते हैं अब देखिए आपको मैं बताना भूल गया यहाँ पर यह आपका मुख्याला वाला कोश्चन हो गया यह प्रमुख दिवस से हो गया ठीक है यह सिडवी की स्थापना मतलब यह एकोनॉमी का कोश्चन है यह ठीक है इसके लाब आप पुंग चलो मिनरते भारत के निरते से सम्मानित हो गय टॉपिक देखिए आप टॉपिक ठीक है इसके बाद यह कोश्चन आगया मद्यपरदेश की गंगा MPG के बहुत सारे लोग कह रहा थे कि MPG के नहीं आता भाई साब MPG के इस सिफ्ट में कितने कोश्चन आए हैं आप देख लीजी आप पहला कोश्चन यह है मद्यपरदेश बिंड में खेरात के खुले संगराले के खंड़र किस यूग के हैं अब यह कोश्चन जो है ना यह भी MPG का है और जो इस प्रकार के कोश्चन सौल करता है ना ठीक है वो एक्जाम में अगर मानके चलिए 10 लाग स्टूडेंट बैटे हैं ठीक है कितने लाग स्टूडेंट 10 लाग स्टूडेंट एक्जाम में बैटे हैं तो साड़े 9 लाग स्टूडेंट को यह कोश्चन क्रास कर जाएगा जिसने यह कोश्चन सौल कर दिया तो साड़े 9 लाग भी कम बोल रहा हूं मैं ठीक है साड़े 9 लाग भी कम बोल रहा हूं जो स्टूडेंट यह को सौल कर ल थे अगर एक्जाम में 10 लाग स्टूडेंट बैटे हैं तो 10 लाग में से 9.5 लाग स्टूडेंट से ये कोश्चन बन जाएगा तो 9.5 लाग से बन जाएगा मतलब ये कोश्चन एक एवरेज कोश्चन है इस से आपके सेलेक्षन पर कोई प्रभवाव नहीं पढ़ेगा ठीक है अगर आप से ये बन गया तो अच्छी बात है लेकिन अगर नहीं बना तो उस पे आपका क्यों क्यों जाएगा उस पे आपका नुक्सान हो जाएगा ठीक इस गोश्चन को बनाने से आपका पायदा जरूर नहीं होगा लेकिन यह नहीं बनेगा तो नुकसान भारी हो जाएगा यह प्रकार का कोश्चन है मद्द प्रदेश के पहले में कुमंत्री कौन थे ठीक है MPG के पढ़ने वाले बच्चे बच्चे को पता है यह सवाल Next question मद्द प्रदेश राज में कितने अभ्यारन देखोने थे ठीक है कहीं जगा 24 पच्चे को कहता रहता है तो पत्चीस ही बच्चे करका तो पढ़ते समय ज्यादा दिमाग लगाने की जुरूरवत नहीं है कि यह ज़ोड़ूष है कि वो पत्चीस है है option से clear हो जाता है next है खालिस्तान राष्टी उद्यान मद्य प्रदिस की चरम उत्तर पूर्भी सीमा और सत्पुड़ा परबत संक्ला के उत्तरी किनारों पर रिस्तित है तो बांदो का राष्टी उद्यान है आपको MP का मैप नहीं आता होगा बनाके तो भाई बनाना सीक लो यार MP का मैप ठीक है MP का मैप थोड़ा थोड़ा बनाना सीक लो हमने भी सीक लिए हैं यह हलका हलका गांदो का राष्टी उद्यान उमरियम है इधर साइड मैं सीधा लिखा है उत्तरपूर्वी सीमा, उत्तरपूर्वी सीमा ये होगी, है ना, चलिए, नैस्ट कोश्चन है, खालिस्तान मद्य प्रदिस का परंपरिक नाट्टे हैं, ठीक है, ये आपको बता रहा हूँ, ये भी बुई सवाल हो गया, जो बच्चे वाला सवाल हो गया, ठ ठीक है, दस लाग में से नौ लाग स्टुडेंट इस कोश्चन को सॉल कर लेंगे, माच, मद्य प्रदिस का परंपरिक नाट्टे माच है, नैस्ट कोश्चन, राश्टी विकास परशत के उद्देश के बारे में कौन सा सही नहीं है, ये कोश्चन वो है, अगर दस लाग ल परश्याद बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, इसको सही उत्तर था, आरवी आई की मदद से बेदेशी लेजर को बढ़ावा देना, ठीक, सब पढ़ेंगे अपन, क्लास लगाएंगे जब पढ़ेंगे, ठीक है, मैं भी पढ़ाऊंगा आपको और आपको भी पढ़ना पढ़ेंगे, ठीक है, आपको अपनी मेहनत सोयं करनी पढ़ेंगी, मैंने आपको बता दिया है, ठीक, लुसेन पढ़ेंगे, ज्यादा डीपली नी पढ़ना है, पीएजज नी करना है, अगर आप जीके में 20 में से 15 कोश्चन सही कर लेते हो, एक जैक्ट, तो आपका स्कोर अराम से 15 सही हो गए, पांच में अगर दो तुक्य में सही हो गए, तो सतरा, सतरा बहुत होते हैं जीके में, ठीक है, चली नैस्ट है, गंगा नदी किस स्थान से निकलती है, गंगा नदी कहां से निकलती है, गोमुक के निकट, गंगूत्री हिम्नस से निकलती है, ये भार आपने पड़ा होगा वच्पन में हिंदी में तो याद रहता नैस्ट है जार्ज केसल भवन किस बरस बनाए गया था यह सवाल हो गया अगर एक्जाम में दस लाक लोग बैटे हैं तो दस लाक में से इसको पांच लाक कर पाएंगे यह सवाल को नौ लाक कर देते हैं तो सवाल होगे हैं बस सवाल के पूछने के तरीका से क्या होता है आपको पढ़ने का तरीका क्या है यह आपको बताएगा इस्टुडेंट से पढ़ लेता है कि जार्ज केसल भवन मादो राश्टी उद्ध्यान सुखुरी में इस तीत है अरे बना कप था ये भी तो याद रखना पड़ेगा ठीक है 1911 में ये बना था ठीक है इसके अलाबा भी आपको बहुत सारी चीजे पता होनी पड़ा चाहिए किसके स्वागत में वनवाया गया किसने वनवाया ये सब चीजे पता होना चाहिए कौन सा राश्टी राजमार गुजरता है कहां से ठीक है सब पता होगा आपको चलिए तो ये होगा आपके टूटल 20 सवाल MPGK के कितने कुश्चन आया है मैं इस बात को मान रहा हूँ आपको दो तीन कुश्चन देखने को मिले है और किसी सिप्ट में देखने को नहीं भी मिले है लेकिन इसका मतलब यह तुन्ना है कि आपको पता है कि किस स्रिफ्ट में MPG की का question आएगा और किस स्रिफ्ट में नहीं आएगा एक बहुत सारे लोग बोल रहे थे MPG के नहीं आता है MPG के नहीं आता अब आपके सामने लिया हूँ ना मैंने लाया हूँ ना पीबी की साइट से डाउनलूट किया हूँ वेपर कोई मैंने अपने घर में तो नहीं बनाया हूँ इसलिए मैंने आज किया था कुश्चन टाइप नहीं किया और स्क्रीन सेट लगा के वीडियो बनाया है ताकि आपको विश्वास हो ना चलिए दूस्तों थेंक्यू जहिंज भारत